दोस्तों, भारत अपने मैसिव रेलवे नेटवर्क के लिए जाना जाता है, जहां कन्वेंशनल रेलवे सिग्नलिंग सिस्टम के इस्तेमाल से ट्रेनों को ऑपरेट किया जा रहा है। लेकिन अब जल्द ही कन्वेंशनल सिग्नलिंग सिस्टम में बदलाव देखने को मिलेगा। दरअसल भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड ने दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन के साथ एक आईसीबीटीसी यानी indigenous communication based train control system को ज्वाइंटली डेवलप करने के लिए एक एमओयू साइन किया है। इंडिजीनियस सीबीटीसी भारत में पहली बार स्वदेशी रूप से विकसित किया जा रहा है, जिसके इस्तेमाल से मेट्रोस और ट्रेन्स को बिना ड्राइवर के भी चलाया जा सकता है। आईसीबीटीसी एक मॉडर्न कम्युनिकेशन बेस्ड सिस्टम है, जिसमें टाइमली और एक्यूरेट ट्रेन कंट्रोल इंफॉर्मेशन को ट्रांसफर करने के लिए रेडियो कम्युनिकेशन का इस्तेमाल किया जाता है। ये मेट्रो और रेल ऑटोमेशन के क्षेत्र में एक बड़ा अचीवमेंट होगा और इससे आत्मनिर्भर भारत मिशन को भी बूस्ट मिलेगा। इस प्रोजेक्ट को भारत सरकार की ministry of housing and urban affairs के अंडर में कैरी आउट किया जाएगा। 31 मार्च 2022 तक भारत अड़सठ हजार एक सौ तीन किलोमीटर की टोटल रूट लेंथ के साथ साइज के हिसाब से दुनिया का चौथा सबसे बड़ा नेशनल रेलवे सिस्टम है। न्यूज़ ऑन एयर के अनुसार conventional railway signalling colour light signals पर आधारित है और ट्रेन्स को ट्रैक सर्किट्स और एक्सल काउंटर्स की मदद से डिटेक्ट किया जाता है। हालांकि ये टेक्नोलॉजी ट्रेन्स को पता लगाने और कंट्रोल करने के लिए सूटेबल है, लेकिन फिर भी ये सेक्शन कैपेसिटी को पूरी तरह से यूटिलाइज करने में सक्षम नहीं है, जहां एक indigenous communication based train control system की जरूरत महसूस होती है। Modern communication based system traffic management और इंफ्रास्ट्रक्चर कंट्रोल के लिए ट्रेन और ट्रैक इक्विपमेंट के बीच टेलीकम्युनिकेशन का उपयोग करता है, जिससे रेलवे ट्रैफिक के मैनेजमेंट को और भी एफिशिएंट और सेफ बनाया जा सकता है और इससे ट्रेन की एग्जैक्ट लोकेशन को भी ट्रैक किया जा सकता है, जो मौजूदा सिग्नलिंग सिस्टम से बेहतर है। स्वदेशी रूप से विकसित सिग्नलिंग सिस्टम मेट्रो सिग्नलिंग और ट्रेन कंट्रोल सिस्टम में आत्मनिर्भरता हासिल करने की दिशा में एक बड़ा कदम है। ये इनोवेशन को बढ़ावा देगा और लोकल लेवल पर स्किल्स के एनहेंसमेंट के साथ मेट्रो के डिप्लॉयमेंट कॉस्ट को भी कम करेगा और कंट्रोल सिग्नलिंग सिस्टम के फील्ड में देश को एक्सपर्टीज हासिल करने में भी मदद करेगा। मेजर सिटीज में बढ़ती पॉपुलेशन के साथ मास ट्रांजिट ट्रांसपोर्ट और सिग्नलिंग सिस्टम को इवॉल्व करने की आवश्यकता है। दोस्तों, इस पे आपके क्या विचार हैं, हमें comment सेक्शन में ज़रूर बताएं।